नमस्कार, गुड इवनिंग। मनी गुरु में आपका स्वागत है। आज हम बातचीत करने जा रहे हैं इंश्योरेंस के बाजार पर। शो में पार्टिसिपेट करने के लिए मुंबई स्टूडियो में हमारे साथ मौजूद हैं Harsh Roongta साहब, सीईओ ApnaPaisa डॉट कॉम। नमस्कार, स्वागत है आपका हर्ष साहब और शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। आइए हम व्यूअर्स को बताते हैं किस तरह से वो शो में पार्टिसिपेट कर सकते हैं।
नमस्कार सौरभ।
प्रश्न हम तक भेजने के लिए आप एसएमएस और मेल कर सकते हैं। आप मोबाइल के मैसेज बॉक्स में इंश्योर टाइप कीजिएगा और उसके बाद कंप्लीट डिटेल्स हमें 57575 पर भेज दें। और ये ईमेल आईडी भी है जिस पर आप अपने जो भी प्रश्न है सुझाव शो के लिए भेज सकते हैं money Guru at Zee network dot com पर। आइए सवाल जवाब के सिलसिले को हम शुरू करेंगे। पहला सवाल जो हम इंक्लूड कर रहे हैं वो कोलकाता से है। अजय गुप्ता जी की तरफ से ये सवाल है। अजय जी की तरफ से जो क्वेरी है ये mediclaim पर है और ये एग्जैक्टली जानना चाहते हैं कि अगर दो मेडिकल प्लान्स हों तो किस तरह से पूरा प्रोसेस बढ़ेगा। अजय साहब आप लाइन पर हैं, इनसे अभी संपर्क स्थापित नहीं हो पाया है, लेकिन रूंगटा साहब आप हमें बता सकें ये अगर दो मेडिकल इंश्योरेंस की जिस तरह से बात कर रहे हैं प्लान्स लेने की, क्यों ना अगर ये किसी कंपनी पे इनका ट्रस्ट ज़्यादा है, उसके सर्विसेज पे या जहाँ से इसको इनको लगता है बेहतर है, आप एक ही पर क्यों ना ये जिस तरह से लेकर बड़े आगे दो लेना चाहें तो मतलब उसमें फिर वो प्रक्रिया जिस तरह से वर्क करती है वो हम आपसे जानना चाहेंगे। पर क्यों ना एक ही पर ज़्यादा कंसंट्रेट किया जाए जिसमें ज़्यादा इनको लगता है जिनकी सर्विसेज या जिन पर इनका ज़्यादा ट्रस्ट है।
हाँ तो आ, दो पॉलिसी ले सकते हैं, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। Let us assume कि एक इंश्योरेंस कंपनी के साथ एक लाख की पॉलिसी है और दूसरी इंश्योरेंस कंपनी के साथ दो लाख की पॉलिसी है, और अगर कोई क्लेम आता है तो वो claim within the overall limits one third पहली कंपनी देगी और टू थर्ड्स दूसरी कंपनी देगी इन प्रोपोर्शन टू जो कवर है। इसको कंट्रीब्यूशन क्लॉज कहते हैं। आ, सबसे पहला एडवाइस अजय जी आपको यही है कि आप दोनों इंश्योरेंस कंपनीज को क्लेम इंटीमेशन करिएगा कि मेरा ये क्लेम आने वाला है। फिर उसमें से एक को आपको मेजर ट्रीट करना होगा जिसके पास आप ओरिजिनल पेपर्स देंगे और दूसरे को आप जो है फोटोकॉपीज देंगे, वो आपस में कोऑर्डिनेट करेंगे। कॉम्प्लिकेटेड प्रोसेस है।
जी।
बेटर बेहतर यही रहेगा कि जब रिन्यूअल ड्यू होता है उस समय आप इस पॉलिसी को भी पोर्ट कर लें, आ, अपनी आ, एक दोनों में से एक इंश्योरेंस कंपनी चूज कर लें आ, जिसके अंदर आप ये पॉलिसी पोर्ट कर सकते हैं। आ, उससे आपको premium भी कम पड़ेगा because एक लाख और दो लाख का अलग अलग आप premium लेंगे वर्सेस तीन लाख की एक पॉलिसी का premium लेंगे तो तीन लाख की एक पॉलिसी का premium कम होगा।
राइट।
प्लस आप जो बेनिफिशियल हो, जिसमें लाइफ लॉन्ग रिन्यूअल हो, जिसमें सब लिमिट्स ना हो, ऐसी ऐसी कंपनी चूज करके उसमें पोर्ट आप अपनी पॉलिसीज कर सकते हैं।
राइट। इससे पहले हम अगले प्रश्न पर मूव करें, जैसे हम इसी में आपसे एक और पहलू जानना चाहेंगे।
जैसे हम बात करें मिस्टर गुप्ता ने फॉर एग्जांपल दो कंपनी से, जैसे आपने बताया, एक से एक लाख का कवर है, दूसरी से दो लाख का कवर है, मैक्सिमम कवरेज थ्री लाख है, इससे ऊपर तो वो नहीं अवेल कर सकते हैं। आ, लेकिन अगर फॉर एग्जांपल क्लेम सिर्फ एक लाख का ही आता है तो इन that case अगर एक ही कंपनी को अगर जिस जिनके पास जैसे इन्होंने कवर लिया एक लाख जिससे कवरेज है उसी को इन्फॉर्म करें तो वो उस तरह से वर्क नहीं कर पाएगा क्या? और दूसरी कंपनी को उसके लिए इंटीमेट करना भी जैसे आप बता रहे हैं कि बेहद ज़रूरी है, या अगर एक कंपनी से ही कवरेज उतना हो पा रहा है तो उसको अवेल कर लें, दूसरी कंपनी के साथ लेटर ऑन कभी जरूरत पड़े तो कर सकते हैं।
तो अब ऐसा है कि आज अभी तक हेल्थ इंश्योरेंस कंपनी के पास कॉमन डेटाबेस तो नहीं है, ठीक है, लेकिन टेक्निकली ये आपका फ़र्ज़ बनता है, अगर आप क्लेम फॉर्म देखेंगे कोई भी इंश्योरेंस कंपनी का, उसमें कई इंश्योरेंस कंपनीज के क्लेम फॉर्म में ये सवाल पूछते हैं कि क्या आपके पास ऐसी और कोई इंश्योरेंस पॉलिसी है जिसके तहत भी ये क्लेम कवर होगा। ऐसी कई इंश्योरेंस कंपनीज में क्लेम फॉर्म में है, किसी में नहीं है। तो अगर आप झूठ लिखेंगे तो आपका क्लेम रिजेक्ट होने का चांसेस है। ये ज़रूर बात है कि आज की तारीख में सिर्फ आप पहली कंपनी को कहें तो शायद उसे पता भी नहीं चलेगा कि आपके पास दो लाख की पॉलिसी है, लेकिन लॉन्ग टर्म में एक तो अब डेटाबेस कॉमन हो रहा है, एक आईआरडीए कॉमन डेटाबेस बना रहा है, तो मेरे ख्याल से ये आपकी बेनिफिट में नहीं है कि आप कोई भी कंपनी से झूठ बोलें।
जी
आप जो सही चीज़ है उसी को करिए, लॉन्ग टर्म में आपके लिए बेनिफिशियल वही रहेगा और इसीलिए मर्ज करना आपके लिए बेटर रहेगा। एक ही कंपनी में चले जाइए, दोनों में से जो अच्छी लगती हो आपको, या दोनों को एक तीसरी कंपनी में ले जाइए जो आपके लिए अच्छी।
एब्सोल्युटली, जिस पे आपका ज़्यादा विश्वास है उसके साथ बढ़ें और आगे फिर बढ़ते हुए जो कवरेज है उसको भी बढ़ाते रहें, जिस तरह से मेडिकल एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा हैं। तो ये ओवरऑल इसका ये समझाने की कोशिश की गई है जैसे प्रक्रिया वर्क करती है। अगला सवाल मुंबई से है, शशि प्रकाश जी इस समय लाइन पर मौजूद हैं। शशि प्रकाश जी की तरफ से ये Birla Sun Life children plan पर सवाल है। आप हमें बता पाएंगे ये आपने जिस तरह से इसको जब चूज किया ये क्या बेसिकली एम था? मतलब आप इंश्योरेंस चाह रहे थे, आप इन्वेस्टमेंट चाह, करना चाह रहे थे, क्या एग्जैक्टली आपकी पूरी योजना थी इस प्रोडक्ट को चूज करते समय?
Okay, uh, basically, uh, I was looking for uh, something which can ensure uh, my uh, daughter's future uh, in case of my absence, as well as uh, I can save some amount of it. But uh, uh, मैं पिछले uh, uh, दो तीन सालों से इसको ट्रैक कर रहा हूँ, but I cannot see the fund value is increasing based on what I am paying.
Okay, okay. We were also saying you actually were interested in uh, shifting this money to, uh, in fact, uh, the query says you want to try for some PPF account also, जहां पर आप इसको मूव करने पर सोच रहे हैं।
Yes, uh, PPF account I am already investing around a thousand rupees uh, per month, and uh, I mean I just wanted to know whether how how this is performing and should I keep keep going with this one or
Okay, आपको राइट, आपको राय दिलवाते हैं Roongta साहब, जिस तरह से उन्होंने दो चीज़ों का मेंशन किया, एक तो स्पेशली इसको आप किस तरह से देखना चाहेंगे, ये ULIP कैटेगरी में है, ये एक लॉन्ग टर्म के लिए जनरली रहता है, इनको राउंड अबाउट अभी पाँच साल जिस तरह से हुए हैं। पीपीएफ नो डाउट एक सेपरेट टाइप का एक long term safe secured instrument government backing के साथ है, ये अलग अलग मतलब गोल के ऊपर भी डिपेंड करता है। आप इनको कैसे समझाएंगे? फर्स्ट ऑफ ऑल आप ये Birla Sun Life children plan को अब इनको ऑलमोस्ट पाँच साल हो गए हैं, इनको कैसे आप राय देना चाहेंगे इस पर?
तो शशि प्रकाश जी, ये आपने प्लान लिया था मेरे ख्याल से छः साल पहले, ये आपने कहा है। अब और कितने साल आपको ये पैसे कितने साल बाद में चाहिए? क्या आपका मतलब उद्देश्य क्या है इन पैसों का, कब चाहिएंगे ये पैसे? उद्देश्य से उद्देश्य तो आपने कहा है कि अपनी डॉटर की आ, के लिए आपको पैसे चाहिए, बट कितने साल बाद में अगर आप विड्रॉ करें तो भी आपके लिए ठीक होगा?
Hold it, uh, sir, uh, at around uh, 14 and 15 years.
चौदह पंद्रह साल का आपका लक्ष्य है। तो जब इतना लंबा लक्ष्य है तो ये जो प्लान आपने चुना है इसमें दो प्रॉब्लम है। एक तो ये यूनिट लिंक्ड प्लान है, हर और ये हमने प्रोग्राम में कई बार कहा है कि इन्वेस्टमेंट और इंश्योरेंस को मिक्स करने में न आपको अच्छा इन्वेस्टमेंट मिलता है, ना आपको अच्छी इंश्योरेंस मिलती है, ना आपकी इंश्योरेंस इनफ है और ना आपको इन्वेस्टमेंट पे अच्छे रिटर्न मिलते हैं, because बहुत हाई चार्जेस लगते हैं। अब रहा सवाल फंड परफॉर्मेंस का, तो आप ये जो देख रहे हैं कि फंड का परफॉर्मेंस लो है, आप अपने premium से कंपेयर कर रहे हैं। एक्चुअली फंड का परफॉर्मेंस बहुत बुरा नहीं है। इवन अगर आपने Enhancer fund चूज किया है, इसमें जो मैक्सिमम इक्विटी वाला फंड है वो Enhancer fund है, जिसमें मैक्सिमम 35% इक्विटी में अलाउड है। तो ये एक आपने डेट वाला ऑप्शन चुना है, उसके हिसाब से अगर हम कंपेयर करें तो इसका साल भर का रिटर्न करीबन 12% है, पौने तेरह परसेंट है, जो कि even in fact through a hybrid fund है, H D F C M I P काफ़ी अच्छा फंड है, आ, उसके कंपैरिजन में स्लाइटली बेटर है। तीन साल का रिटर्न इसका स्लाइटली लोअर है सेम फंड से, साढ़े पाँच परसेंट है उसका, और H D F C M I P का करीबन सवा सात परसेंट है। आ, लेकिन ऑब्वियसली जब आपका लक्ष्य पंद्रह साल का है तो जो फंड आपने चुना है, जो स्कीम चुनी है, उसमें आपको इक्विटी में रहना चाहिए था, वो है नहीं। अभी भी आप इसमें से अगर विड्रॉ करेंगे तो सरेंडर चार्जेस नहीं लगेंगे आपको। अभी भी आप विड्रॉ कर लीजिए। और मेरी एडवाइस, पीपीएफ बहुत अच्छा है, काफ़ी सेफ है, आज की तारीख में 8.8 मिल रहा है, लेकिन लॉक इन हो जाएगा, रिटर्न वेरी कर सकता है, हर साल वेरी करेगा इनफैक्ट। मेरे हिसाब से चूंकि आपका लक्ष्य इतना लंबा है तो इसको आप systematically over the next 12 months और 24 मंथ्स इसको आप कोई अच्छे लार्ज कैप equity fund में करिए, जैसे फ्रैंकलिन ब्लू चिप हुआ या H D F C equity fund हुआ, तो मेरे ख्याल से चूंकि आपका लक्ष्य लॉन्ग टर्म है आपको बेटर रिटर्न्स मिलेंगे।
जी।
पीपीएफ में भी डाल सकते हैं अगर वो आपको करना हो तो।
राइट, तो ये स्पेसिफिकली आपके लिए राय है इस प्लान को लेकर, और जो आगे विकल्प दिए गए हैं उन पर भी आप गौर कर सकते हैं और अपनी इन्वेस्टमेंट स्ट्रैटेजी इस तरह से आप प्लान आउट कर सकते हैं। अगला सवाल आइए हम शामिल करेंगे लखनऊ से दीपक कुमार जी की तरफ से सवाल है। दीपक जी आपका स्वागत है। हम देख रहे हैं आप Online Term Plan लेना चाह रहे हैं, अच्छी बात है। आप इसमें हमें बताइए जो कवर की आप बात कर रहे हैं, इसमें आपने स्पेसिफिकली वन करोड़ के कवर की बात की है और आपकी एज थर्टी ईयर्स हम देख रहे हैं।
जी। जी।
ये समहाउ आपने जो ये वन करोड़ की बात कर रहे हैं, आपका जो भी एनुअल पैकेज है उसका eight to ten times at least है ये?
जी जी जी
है, ओके। आप ऑनलाइन माध्यम से कंफर्टेबल हैं?
आ, हाँ, एक्चुअली सर मैं यही जानना चाह रहा हूँ क्योंकि मेरे पास एल आई सी की जीवन अनमोल पॉलिसी है अभी आज की डेट में, जिसका कवर मेरे ऊपर फिफ्टीन लैक्स का है और मुझे अभी लग रहा है कि थोड़ा सा ये कम है, तो मैं इसको जो है इसको चाहता हूँ बंद करके then online plan के बारे में मैंने काफ़ी आपके प्रोग्राम में भी सुना है कि अच्छे हैं, तो क्या मैं यही जानना चाह रहा हूँ रूंगटा साहब से कि क्या ये सही रीज़न रहेगा कि मैं इसको ड्रॉप करके और मैं एक अवीवा लाइफ इंश्योरेंस का मैंने एक प्लान सेलेक्ट करा हुआ है जो कि ऑनलाइन प्लान है।
राइट, ओके, अविवा आई लाइफ की आप बात कर रहे हैं?
जी जी, अवीवा आई लाइफ का।
ओके, आपको हम राय दिलवाते हैं रूंगटा साहब।
क्या ये सही डिसीजन रहेगा?
इन्होंने जिस तरह से ये Term Plan ऑनलाइन में स्पेसिफिकली प्रोडक्ट का नाम बताया, ये जैसे हम देखते हैं ये ऑनलाइन चीपर माध्यम रहता है, ये पिकअप भी हो रहा है, लोगों की दिलचस्पी है, ये आप इनको किस तरह से बताना चाहेंगे और क्या आपकी राय रहेगी इनके लिए?
तो दीपक जी सिर्फ एक सवाल पूछूँगा मैं, आपने अवीवा आई लाइफ को चूज किया है, क्या राइडर्स की वजह से चूज किया है?
आ, नहीं सर, मैं इसमें राइडर नहीं ले रहा हूँ। इवन मेरा मेडिकल इंश्योरेंस को लेके आपसे एक दूसरा क्वेश्चन है, बट मैं पहले चाह रहा था कि इसका अगर आप कोई मुझे कोई जवाब दे देते।
ठीक है, सो वेरी क्लियरली बहुत अच्छा ऑप्शन आपने चुना। आप ये देखेंगे कि एक करोड़ का प्लान जो है आपको करीबन सात हज़ार दो सौ रुपये में मिल जाएगा। अवीवा आई लाइफ का सात हज़ार दो सौ है, एगॉन रेलिगेयर का भी आसपास है। जिस कंपनी से आप कंफर्टेबल हो उससे आप करिए। सभी कुछ कंप्लीटली डिस्क्लोज करिएगा, खुद फॉर्म भरिएगा ऑनलाइन, जितना भी उसमें पूछा है सारा इंफॉर्मेशन डिस्क्लोज करिएगा। आपको मेडिकल के लिए भी जाना पड़ेगा, आप जाइए, क्योंकि सब कुछ डिस्क्लोज करने के बाद हो सकता है कि premium वो ज़्यादा चार्ज करे अगर कोई आपको प्रॉब्लम है या फैमिली में कोई हिस्ट्री है प्रॉब्लम की, या आपका व्यवसाय ऐसा है जिसकी वजह से ज़्यादा चार्ज हो जाए। लेकिन सब कुछ डिस्क्लोज करके करने से क्लेम, खुदा न खास्ता अगर क्लेम आता है तो उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। आ, तो that is one.
जी।
Second, please ये नई पॉलिसी मिलने से पहले एग्जिस्टिंग पॉलिसी डिसकंटिन्यू बिल्कुल मत करिएगा। पहले ये पॉलिसी हाथ में आ जाए फिर एग्जिस्टिंग पॉलिसी को डिसकंटिन्यू करिएगा। ऐसा ना हो जाए कि ये पॉलिसी भी ना मिले और पुरानी पॉलिसी भी आपकी डिसकंटिन्यू हो जाए। तो इसका, इस बात का आपका ध्यान रखना है।
जी। अच्छा रूंगटा साहब, इसमें जैसे हम ये प्रीमियम्स रन कर रहे हैं इंडिविजुअल्स के लिए, बाकी जो शो देख रहे हैं, ये एक चीपर माध्यम तो है, लेकिन इसमें केवल ये जो प्रीमियम्स हैं, जो चीपर ऑप्शन है, वो ही एक पैरामीटर है या कुछ और भी पैरामीटर्स रह सकते हैं जिनको देखकर एक कॉल फाइनली Term Plan जब जीरो इन करनी चाहिए तो लेनी चाहिए?
तो ऐसा है कि इसमें राइडर्स बहुत ज़्यादा अवेलेबल नहीं है। अवीवा में so called critical illness rider है, लेकिन वो वेवर ऑफ premium राइडर है, न कि पेमेंट राइडर है। सिम, सिंपल भाषा में कहूँ तो इंश्योरेंस में हाइब्रिड प्रोडक्ट, जिसमें एक ही प्रोडक्ट के अंदर आपको वेरियस काइंड ऑफ प्रोटेक्शन मिल जाए, अभी तक अच्छे कहीं भी नहीं है। तो ये लो premium है, कंप्लीट डिस्क्लोजर करने से ये अच्छा प्लान रहेगा। आपको अगर और कुछ कवर करना है, शायद दीपक जी का और भी एक सवाल था कि उनको और भी कोई चीज़ कवर करना, उसके लिए सेपरेट प्लान्स अवेलेबल है।
जी
अगर आपको Citical illness कवर करना है तो अवीवा का एक Citical illness ऑनलाइन प्लान है। अगर एक्सीडेंटल डिसेबिलिटी आपको कवर करना है उसके लिए एक बजाज अलायंस का प्लान है, पच्चीस लाख ही मिलता है अनफॉर्चुनेटली। और Citical illness का अवीवा का ऑनलाइन जो प्लान है उसमें मैक्सिमम पचास लाख ही मिलता है। लेकिन अच्छे प्लान्स हैं, सस्ते प्लान हैं। इवन इंश्योरेंस की सेपरेट रिक्वायरमेंट्स के लिए सेपरेट पॉलिसी लीजिए, क्योंकि आज की तारीख में अच्छी हाइब्रिड पॉलिसीज अनफॉर्चुनेटली अवेलेबल नहीं है।
जी। So all the best Deepak साहब, ये आपके लिए विस्तारपूर्वक राय है और डिटेल स्क्रीन पर है, इसके अकॉर्डिंगली आप अपना डिसीजन ले सकते हैं। हम फिलहाल ब्रेक के लिए रुक रहे हैं, बातचीत इंश्योरेंस बाजार पर हो रही है, हम जल्दी लौट कर आएंगे। Welcome back. आज बातचीत हो रही है इंश्योरेंस पर और शो में पार्टिसिपेट कर रहे हैं ApnaPaisa से Harsh Roongta साहब। अगला सवाल जो हम शामिल कर रहे हैं ये आर के नांगे साहब की तरफ से मेरठ से वो लाइन पर हैं। मिस्टर नांगे नमस्कार। नांगे साहब senior citizen हैं। नांगे साहब, हम आपके प्रश्न में दो हमने देखा है पहलू। एक तो आपने मेंशन किया आपको डायबिटीज़ है पिछले लगभग दो साल से, तो ये किस लेवल की है आप प्लीज़ बता सकते हैं?
हाँ जी। हाँ जी। हाँ जी।
मतलब किस काफ़ी सीरियस है, किस लेवल्स की, मतलब ये अंडर control है?
नहीं नहीं, no no, it's marginal only.
अच्छा, एंड सेकेंडली हम देख रहे हैं नी रिप्लेसमेंट की आप बात कर रहे हैं, इसको लेकर सर्जरी क्या सजेस्ट की गई है आपको,
हाँ जी। हाँ जी।
ये कब होनी है?
ये एक डेढ़ महीने के बाद।
तो अब आप पहली बार बीमा लेने का सोच रहे हैं या पहले इंश्योरेंस आपकी रनिंग है?
रनिंग एक मैंने अभी लास्ट ईयर ली थी, वो five star health insurance senior citizen plan की, पर उसमें उस समय ख्याल नहीं था कवरेज एक लाख की है, तो एक लाख में तो वो, वो
ओके, Roongta साहब, आप बता सकें, ये पहले हम नी रिप्लेसमेंट की जैसे बात कर रहे हैं, सर्जरी की, और एकदम नज़दीक इंश्योरेंस तो कुछ ऐसा
नहीं, वो पोस्टपोन भी हो सक वो थोड़ा पोस्टपोन भी हो सकता है उसमें हमें ये जो है।
नहीं, बट फिर भी वो जिस तरह से वो ड्यू है, डॉक्टर्स की तरफ से सजेस्ट किया गया है तो करवाना तो है ही, एक महीने बाद नहीं तो कुछ और महीने बाद, छः आठ महीने बाद, लेकिन होना है।
हाँ जी। हाँ जी।
Roongta साहब, ये तो अनफोर्सीन कुछ ऐसा कोई रिस्क हो तो उसको कवर करने के लिए इंश्योरेंस रहती है, ये तो स्पेशली बता रहे हैं कि वो ड्यू है, करवानी है, तो फिर तो मतलब उसको लेकर कवरेज तो एकदम तो नहीं हो पाएगा, मतलब कैसे इनको आप बताना चाहेंगे?
I think Nangia साहब और जो भी ये प्रोग्राम देख रहे हैं उनके उन सभी को ये कहना चाहूँगा कि बीमारी होने के बाद ये सोचना कि अब और कोई उस चीज़ का पैसा दे देगा, वो तो पॉसिबल नहीं है। इंश्योरेंस कंपनी चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन तो है नहीं। अगर पता ही है कि वो पैसा लगना है तो छोटा सा premium दे के सारा का सारा कवर मिल जाए, ऐसा तो पॉसिबल नहीं हो पाएगा। तो अगर आप अभी पॉलिसी लेंगे तो उसमें ये कवर होना इम्पॉसिबल है। कोई भी इंश्योरेंस कंपनी आपको इसके लिए नहीं देगा। जो आपकी एग्जिस्टिंग पॉलिसी है उसमें भी अगर आपने कंप्लीट डिस्क्लोजर्स किए थे उस समय में, अगर उस समय कोई प्रॉब्लम थी उसका डिस्क्लोजर किया है, डायबिटीज़ थी उसका डिस्क्लोजर किया है, तो भी नी रिप्लेसमेंट का जहाँ तक सवाल है उसके लिए नॉर्मली दो साल का वेटिंग पीरियड होता है हर पॉलिसी में। मेरे ख्याल से स्टार हेल्थ की senior citizen में भी दो साल का जो है वेटिंग पीरियड है और एक सब लिमिट भी होती है नी रिप्लेसमेंट की, टिपिकली एक लाख से डेढ़ लाख रुपए तक की मैक्सिमम कवरेज होती है। जहाँ तक स्टार हेल्थ का जो एग्जिस्टिंग पॉलिसी का सवाल है उसमें दोनों ही चीज़ें हैं। जो मिनिमम पीरियड है वो कम से कम मेरे ख्याल से दो साल का है, वो भी अगर डिस्क्लोज किया होगा तो, वरना तो वो सारा का सारा पॉलिसी ही खारिज कर सकते हैं कि आपने बताया ही नहीं हमें और ये फ्रॉड है पॉलिसी में। हाँ, तो अगर डिस्क्लोज किया है तो वो दो साल के बाद कवर होगा और वो भी एक मैक्सिमम लिमिट है।
जी
और स्टार हेल्थ में इन एनी केस थर्टी परसेंट का कोपे है, यानी अगर सौ रुपये का एलिजिबल कॉस्ट है उस पर तीस परसेंट आपको देने होंगे और सत्तर परसेंट दूसरे देंगे। अब आप कहीं अगर पॉलिसी लेने जाएंगे तो उसमें नी रिप्लेसमेंट सर्जरी कवर होना तो ऑलमोस्ट नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है। इनफैक्ट पॉलिसी मिलना ही मुश्किल है। ये एक मुश्किल है इंडिया में कि कोई भी इंश्योरेंस कंपनी जल्दी से।
अच्छा Roongta साहब, जी हम आखिरी प्रश्न पर मूव करेंगे वैसे संक्षेप में, और आपसे हम इस पर राय चाहेंगे। मतलब अभी एज ऑफ now इनका क्योंकि कवरेज कम है और ये अब क्योंकि सामने सर्जरी है तो संभव नहीं है इनको कवर मिल सके कोई और पॉलिसी, लेकिन आगे चलते हुए क्योंकि ये senior citizen है, कुछ और कॉम्प्लिकेशंस हो, कभी इन फ्यूचर कुछ और प्रॉब्लम हो तो कुछ और ये विकल्प चुन सकते हैं, उसमें डिस्क्लोज कर दें कि ये प्रॉब्लम है, नी से रिलेटेड, डायबिटीज भी है, और फिर आगे इन फ्यूचर कुछ वेटिंग पीरियड के बाद या और कुछ कॉम्प्लिकेशंस ना हो तो, क्योंकि कवर बहुत कम है जो बता रहे हैं एक लाख का मात्र।
बिल्कुल बिल्कुल बहुत कम है, तो इनको ट्राई करना चाहिए। मिलने में मुश्किल होगी, ऑनलाइन ट्राई करो। ओरिएंटल इंश्योरेंस में ऑनलाइन प्लान है, मैक्स बूपा में ऑनलाइन प्लान है, ट्राई करो, मिल जाए तो बहुत अच्छी बात है।
राइट, आइए एक फाइनल क्वेरी हम लेते हैं। ये सवाल गुड़गांव से है, अमित शर्मा जी की तरफ से है एसएमएस के जरिए। अब ये सवाल मोटर इंश्योरेंस पर है, car insurance पर और एनसीबी पर इनकी तरफ से सवाल है। Roongta साहब, ये no claim bonus जिस तरह से अवेल कर रहे हैं, चार साल से इंश्योरेंस कोई इन्होंने कभी क्लेम नहीं लिया है, उसका बेनिफिट ये नई कार पर ट्रांसफर करना चाहते हैं।
हम्म हम्म
ये जिस तरह से पॉसिबल तो रहता है, लेकिन ये पूछना चाहते हैं कि जिस कंपनी से ये इनको बेनिफिट मिल रहा है, अभी किसी और कंपनी में भी स्विच करना चाहते हैं, मतलब नई कार और साथ में एक नई इंश्योरेंस कंपनी भी, तो ये एनसीबी क्या उस तरह से उसका बेनिफिट अवेल कर सकते हैं?
हम्म हम्म हाँ बिल्कुल कर सकते हैं। जो no claim bonus है वो कार के साथ नहीं जाती, इंश्योर्ड पर्सन के साथ जाती है। दो तीन चीज़ों का ध्यान रखें। जो पुरानी कार है उसमें आप ट्रांसफ़र आउट कर दीजिए उसको, जिसको भी बेच रहे हो। जो आपकी पॉलिसी है जिसमें पुराना no claim bonus दिख रहा है, और हो सके तो उस कंपनी से सर्टिफिकेट भी ले लीजिए कि आपने कोई क्लेम नहीं किया है इस साल। उसके बेसिस पर आपको 40 टू 45% का जो भी no claim bonus नई कंपनी है वो नई कार पे दे देगी। तो जो आपका ये बिहेवियर रहा है उससे आपको काफ़ी फ़ायदा होगा नए कार पर। ये सिर्फ आपको जो कागजी की थोड़ी सी जो चीज़ें हैं इनका ध्यान रखना होगा, बेनिफिट आपको डेफिनेटली मिलेगा।
जी, इसी नोट पर हम शो को वाइंड अप करेंगे। शुक्रिया शो में पार्टिसिपेट करने के लिए Harsh Roongta साहब, थैंक यू. तो आज के इस कार्यक्रम में बस इतना ही।
धन्यवाद।
कल जब हाजिर होंगे तो बातचीत रियल एस्टेट मार्केट पर। नमस्कार।